तो दोस्तों, जिन्होंने BIHAR KORONA SAHAYTA APP पर रजिस्टर्ड सफलतापूर्वक कर लिए हैं और पेमेंट के रिलेटेड क्वेश्चन है और बहुत लोगों का ये भी कहना है एप्लीकेशन काम नहीं कर रहा है, तो लेटेस्ट वर्जन का एप्लीकेशन बिल्कुल काम कर रहा है। आप देख सकते हैं आपके सामने में ये प्रोसेसिंग कर रहा है, ओपन हो रहा है। तो आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी मायने रखता है कि किस नेट से आप इसे चला रहे हैं। तो नेट स्पीड आपका सही होना चाहिए, तभी ये एप्लीकेशन सही से प्रॉपर आपका काम करेगा। तो ये एप्लीकेशन देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो रहा है आपके सामने में और ये ओपन हो चुका है।
प्रिय बिहार वासियों, कोरोना वायरस।
पंजीकरण या सुधार का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे क्लिक करने के साथ आपको आवश्यक सूचना, मैं बिहार का निवासी हूँ, निवासी हूँ, मेरा खाता बैंक अकाउंट बिहार के किसी ब्रांच में है, उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक का आईएफएससी कोड देख सकते हैं दिया जा रहा है, दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक का आईएफएससी कोड दिखा रहा है। और यहाँ पे बताया जाए ऐसे लोग जो पंजीकरण नहीं करा पाए थे वह पुनः आप प्रयास करें, ठीक है। जो पंजीकरण नहीं कर पाए थे उन्हें बताया जा रहा है पुनः प्रयास करने के लिए। सबसे पहली बात तो बिहार के अंदर में जो है वो इस एप्लीकेशन पर रजिस्टर्ड हो ही नहीं पाएंगे। इसके लिए आप बिहार के अदर राज्य में रहेंगे तभी आपके जीपीएस इसे अलाउ करेगी आगे बढ़ने के लिए। तो फर्स्ट पेज तक तो आपका ये खुलेगा, लेकिन जैसे ही सत्यापित करे पे जाएंगे तो आपका ये आगे का प्रोसेस ही नहीं लगेगा। इसलिए अगर आप अदर स्टेट में फंसे हुए हैं, कहीं भी बिहार से दूसरे राज्य में फंसे हुए हैं, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना है ये मैं आपको बता के स्टेप बाय स्टेप आगे का प्रोसेस बताता हूँ। सबसे पहले क्या करेंगे, कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर लेंगे। यहाँ पे गूगल क्रोम ही ओपन कर लीजिए। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपदा dot V I H dot N I C dot in को आपको डालना है। और यहाँ पे देख सकते हैं सबसे नीचे दो लिंक मिल रहा है इसको, ठीक है। ऐप लिंक वन लिंक टू दिया जा रहा है, क्योंकि ज़्यादा डाउनलोडर रहने के कारण डाउनलोड स्लो हो रहा था, इसलिए लिंक दो दिया गया है ताकि दिक्कत ना हो। और ये जो है बीस तारीख का अपडेटेड वर्जन 2.03 है, ठीक है। और इसमें ऊपर का नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, मुख्यमंत्री राहत कोष बिहार से आपदा प्रबंधन विभाग बिहार पटना के माध्यम से मुख्यमंत्री विशेष सहायता अंतर्गत बिहार से बाहर फंसे लोगों को सहायता राशि एक हज़ार दी जाएगी। इसे प्राप्त करने हेतु नीचे दिए गए लिंक पे मोबाइल ऐप कोरोना सहायता बिहार कोरोना BIHAR KORONA SAHAYTA डाउनलोड करें तथा अपने बारे में सूचना अंकित करें। बस सिंपल है दोस्तों, यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे ये आपका डाउनलोड होने लगेगा। डाउनलोड होने के बाद देख सकते हैं चौदह एम बी का ये है। इसे डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद इस तरह का डैशबोर्ड आपके इस पर आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपको ये एप्लीकेशन का लिंक ओपन होने के बाद इस तरह से ये ऐप प्रॉपर काम करेगा और खुलेगा। और देखिए अब ओटीपी रिलेटेड इशू नहीं रहा, तुरंत ओटीपी आ जा रहा है और तुरंत ही सक्सेसफुल का मैसेज आ जा रहा है। कैसा मैसेज आता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो मैसेज है दोस्तों, ये इस तरह का मैसेज आपको पहला मैसेज ओटीपी वाला आता है रजिस्ट्रेशन करते समय, और दूसरा मैसेज आपको आता है मुख्यमंत्री राहत कोष बिहार से आपदा प्रबंधन विभाग बिहार पटना के माध्यम से मुख्यमंत्री विशेष सहायता अंतर्गत बिहार से बाहर फंसे लोगों को सहायता राशि एक हज़ार दी जाएगी। आपके द्वारा बिहार कोरोना सहायता मोबाइल ऐप आपदा dot B I dot N I C dot in पर रजिस्ट्रेशन सफल रहा। आपदा प्रबंधन विभाग बिहार पटना, ठीक है। तो ये मैसेज आपको जब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेंगे तब आएगा। और यहाँ पे बता रहा है इंटरनेट स्पीड स्लो है, कृपया कुछ समय बाद ट्राई करें। जैसा कि मैंने आपको बताया था इंटरनेट कनेक्टिविटी पूरा फास्ट रहना चाहिए, फास्ट रहना चाहिए, तभी ये आपका प्रॉपर वर्क करेगा, ठीक है।
तो जान रहे हैं फोर जी है, लेकिन उसके बावजूद कभी कभी नेट स्लो रहता है, इस इस कारण से इस तरह का एरर आपको दे सकता है। फर्स्ट पेज को रजिस्टर्ड करके सेकंड पेज में आपको जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं पंजीकरण पे आने के बाद आपको आपका कुछ अपडेट हुआ है। यहाँ पे अपना जिला जो भी है सेलेक्ट करना है। सबका प्रखंड वगैरह खुल रहा है, पहले वाला दिक्कत नहीं रहा कि जिला नहीं खुल रहा है, पंचायत नहीं खुल रहा है। यहाँ पे इंग्लिश में आपको नाम लिखना है जो कि आपके आधार कार्ड में है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं आपका कितना साल हो रहा है आधार कार्ड के अनुसार से वो एज यहाँ पे डालें, महिला पुरुष सेलेक्ट करें, पिता का नाम, लाभार्थी आधार कार्ड संख्या डालें, सत्यापित करें पे क्लिक करें। उसके बाद सेकंड पेज पे ले जाएगा जहाँ से कि आप अभी किस राज्य में है वो पूछा जाएगा। उसके बाद आपको अपना आधार कार्ड का ये एक फ्रंट बैक फ्रंट का एक फ़ोटो देना है और अपना एक सेल्फी लेना होता है और बैंक अकाउंट डिटेल्स देके सबमिट कर देना होता है। वहीं पे आपको मोबाइल नंबर सत्यापित करने के लिए ओटीपी जनरेट होता है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया था। तो इसे रजिस्टर्ड कर लें और रजिस्टर्ड करने के बाद हड़बड़ाए बिल्कुल नहीं, यानी कि रजिस्टर्ड करने के बाद आपको इधर उधर नहीं करना है, वेट करना है। कुछ भी अगर होता है तो उसका मैसेज के द्वारा आपको सूचना दी जाती है, जैसे कि रिजेक्ट होता है या कभी आपका सक्सेसफुल हो जाता है तो पेमेंट भेजने का मैसेज आता है, तो सारा मैसेज आपको मोबाइल पे मिलते रहता है। दोस्तों इंतज़ार कीजिए, जल्दी आपको ये अप्रूवल का मैसेज भी मिल जाएगा। और जिनका लंबित अभी तक अमाउंट है, पेड है, पेंडिंग अमाउंट है जो कि अभी तक रजिस्ट्रेशन के बाद नहीं आया, वो एक सप्ताह में आ जाएगा। धन्यवाद।